हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे कि जैसे कि आपने कॉपीज मंगवानी है RTI के थ्रू, तो कैसे क्या प्रोसीजर है उसका, आपने कैसे फॉलो करना है, क्या डॉक्यूमेंट आपको चाहिए होंगे, उसमें हम कंप्लीट इसमें कवर करेंगे। तो हम वीडियो स्टार्ट करते हैं, आप स्क्रीन पर ध्यान दीजिएगा। पहले हम डिस्कस कर लेते हैं कि क्या हमें डॉक्यूमेंट चाहिए होंगे आपकी जो RTI लगाने के लिए, जिसके थ्रू आप कॉपीज मंगवा सकते हैं। तो पहले तो आपको चाहिए होगा इसके लिए आपका जो रोल नंबर है उसकी एक पीडीएफ कॉपी चाहिए होगी, इसका साइज मैक्सिमम एक, एक एम बी होना चाहिए। आपको जो चाहिए होगी पहले आपकी जो रोल नंबर है उसकी आपको चाहिए होगी पीडीएफ कॉपी। तो पीडीएफ ही चलेगी आपकी, उसकी इमेज वगैरह यहाँ पर काम नहीं करेगी। और उसका जो साइज़ है ना मैक्सिमम वन एम बी होना चाहिए दोस्तों, इसका आप जरूर ध्यान रखिएगा, वरना आपको अपलोड करने में काफ़ी दिक्कत आएगी और आपको जो पूरी जो फॉर्म है सारा प्रोसीजर है आपको दोबारा फॉलो करना पड़ेगा। सेकंड, आपको एक RTI की जो एप्लीकेशन लिखनी पड़ेगी दोस्तों, मैं आपको दिखा देता हूँ एप्लीकेशन। दोस्तों ये एप्लीकेशन है, ये आपको वहाँ पर टाइप करनी है। इसी से आप ध्यान रखना, यूट्यूब पर वीडियो जो अवेलेबल है वो क्या कहते हैं कि इसको स्कैन करो, मतलब इसको कॉपी करो और वहाँ पे पेस्ट कर दो। तो आपने कॉपी पेस्ट नहीं करना। अगर आप कॉपी पेस्ट करोगे तो जब आपने पेमेंट करने लगोगे, आप आपकी पेमेंट होती है लास्ट के अंदर, वो पेमेंट नहीं हो पाएगी, वो सब कुछ कैंसिल हो जाएगा। तो आपने इसको वहाँ पर टाइप करना है तो ही आपकी RTI लग पाएगी, तो ही आपकी कॉपीज आ पाएगी। ये आप मिस्टेक को मत करना, ये मिस्टेक स्टार्टिंग मैंने करी थी और का दो तीन दिन में ऐसे ध्यान देता रहा कि कैसे करें कैसे करें, फिर मुझे समझ में आया कि इसको हमने कॉपी पेस्ट नहीं करना, हमने वहाँ पे इसको टाइप करना है। चाहे आपको दो मिनट एक्स्ट्रा लग जाए तो वहाँ पर आपने इसको टाइप करना है, इसका आप जरूर ध्यान रखिएगा। देन इसके बाद मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें से लिखा होगा कि एप्लीकेशन का फॉर्मेट, तो आपने यहाँ से लिखा है दोस्तों, जैसे कि लिखा है डियर सर या madam, request to provide certified copy of answer sheet under RTI। तो आपका नाम लिख देना यहाँ पर। देन आपका जो एग्जामिनेशन है, चाहे आप ca inter से हैं, ca foundation से हैं या ca final से हैं, उसके अकॉर्डिंग आपने यहाँ पर लिख देना है। Then your year of examination November 22, या फिर अगर उसके बाद आप कोई देख रहे हैं तो आपके लिए अपने हिसाब से आप लिख सकते हैं। आपका रोल नंबर क्या था एग्जाम का, देन आपका जो नंबर है रजिस्ट्रेशन का आपने वो लिख देना है। जैसे आपका एन आर ओ होता है, एस आर ओ होता है, उसके अकॉर्डिंग आपने यहाँ पर लिख देना है। देन आपका जो मोबाइल नंबर है रजिस्टर आई सी आई के पास, वो आपने यहाँ पे लिख देना है। आपकी ईमेल आईडी लिख देनी है आपने। देन आपने जो पेपर नंबर मंगवाने हैं उसका पेपर नंबर 1 2 3 5 6 जो भी आपने मंगवाना है वो आपने लिख देना है। और आपको पता क्या है दोस्तों, यहाँ पे आपकी स्कैनिड कॉपी आएगी। यहाँ आपको पीडीएफ जो उसकी फोटो कॉपी नहीं भेजेंगे आईसीआई घर पे, स्कैनिड कॉपी आपकी ईमेल पे आ जाएगी, उसका आप प्रिंट निकलवा सकते हैं। तो ये आपका सिर्फ दस रुपये लगेंगे आपके इसके अंदर, और आपकी जो सारी कॉपीज हैं आप चाहें तो आठ आठ रुपये निकलवा सकते हैं, जैसे आपको अच्छा लगे आप वैसे आप कर सकते हैं। हम वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। एक थर्ड आइटम आपको और चाहिए होगी, आपकी डेबिट कार्ड डिटेल या आपकी क्रेडिट कार्ड डिटेल या फिर नेट बैंकिंग, तीनों में से आपके पास जो भी है आपके पास ये तीनों चीज़ें होनी चाहिए तो ही आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो इसमें आपके सिर्फ दस रुपये लगेंगे, उसमें दस रुपये होने चाहिए, तो इसके थ्रू आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ये डॉक्यूमेंट आप पहले तैयार कर लीजिए, उसके बाद आप इस वीडियो को आगे देखिएगा। और रही बात इसकी एप्लीकेशन की, इसका आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन के अंदर, जिसमें आप इसको पढ़ पाएंगे कि आप, आप फोटो खींच लेना आप पहले इसकी, और आप देख देख के आप टाइप कर लेना, और जो डाटा फिल है वो आपको अपना डाटा फिल इसमें कर लेना है। हम स्टार्ट करते हैं, हम चलते हैं वेबसाइट के ऊपर।
तो आपने यहाँ टाइप करना है गूगल पे जाकर RTI ऑनलाइन, जैसे यहाँ लिखा ही आ गया RTI लिखते ही। तो यहाँ पहला जो आया है आपने इस पर क्लिक कर लेना है। तो मोदी जी आगे पहले तो यहाँ पर मोदी जी को पहले ऊपर से काट दो यहाँ से। तो यहाँ पर आपने क्लिक करना है click here for submit request. Then ये ज्ञान की बातें लिखी हुई हैं, आप पढ़ना चाहे तो पढ़ सकते हैं। देन लास्ट में आकर आपने यहाँ पर ओके करना है और आपने यहाँ पे सबमिट कर देना है दोस्तों। तो कुछ ऐसा आपके सामने पेज ओपन हो जाएगा उसके बाद। सो दोस्तों यहाँ पर आपने अपनी डिटेल फिल कर देनी है। सबसे पहले आपने यहाँ सर्च करना है पब्लिक अथॉरिटी पे। यहाँ पर आपने सर्च करना है M C A ministry of corporate affair के नाम से। तो आप एम टाइप कीजिएगा पहले, फिर आप इसमें देख लीजिएगा कहाँ पर लिखा आ रहा है मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स। जाते हैं यहाँ से, देखते हैं कहाँ मिलेगा हमारे को मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स। ये हम यहाँ पे देख लेते हैं, ये हमें मिल जाएगा मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स, ये हमें लिख देना है। देन हमें यहाँ सिलेक्ट करना है पब्लिक अथॉरिटी को, यहाँ हमें सिलेक्ट करना है institute of chartered accountant of India. So आप यहाँ पे लिखिएगा I C A I, I C sorry I C A I. तो आप नीचे जाके देख सकते हैं, इसमें आपको मिल जाएगा लिखा हुआ institute of chartered accountant of India. अगर आप cs के एग्जाम आपने दे रखे हैं और आपने अपनी शीट्स निकलवानी है, आपकी जो आंसर शीट्स है, तो आप कंपनी सेक्रेटरी सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपने cma के स्टूडेंट है तो आप कॉस्ट अकाउंटेंट सेलेक्ट कर सकते हैं। जो बाकी प्रोसीजर है वो सबके लिए सेम ही रहने वाला है इसके अंदर। सो अकॉर्डिंगली आप सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ institute of chartered accountant of India. So आपने यहाँ पर ओके कर देना है इसको। देन आपने यहाँ पर डालनी है अपनी ईमेल आईडी। सो जो भी मैं इसमें कर रहा हूँ आप सब कुछ टाइप करना है, आपने कुछ भी कॉपी पेस्ट नहीं करना। अगर आप कॉपी पेस्ट करोगे तो एंड में सब कुछ कैंसिल हो जाएगा और आपकी जो एप्लीकेशन ये नहीं लग पाएगी। तो आपने सब कुछ टाइप करना है अपने कीबोर्ड से। आपको चाहे दो मिनट एक्स्ट्रा लग जाए तो आपने इसको टाइप करना है। तो मैं यहाँ पर टाइप कर रहा हूँ। देन आप इसमें टाइप करना है आपका मोबाइल नंबर। देन आपने कंफर्म करनी है आपकी ईमेल आईडी। देन आपका नेम जो आपके रोल नंबर में है। देन आपका जेंडर, आपका एड्रेस डालना आपके इसके अंदर, जो आपका रोल नंबर के अंदर आपका एड्रेस डला हुआ है।
आपका पिन कोड क्या है आपके एरिया का वो डाल देना है। देन आप सेलेक्ट करनी है कंट्री इंडिया एंड स्टेट आपका क्या है, हरियाणा मैंने डाल दिया मेरा। देन आप रूरल एरिया से अर्बन एरिया से आपने डाल देना है। देन आप लिटरेट हैं इलिटरेट हैं ये डाल देना आपने। सो अबोव ग्रेजुएट मैं डाल देता हूँ यहाँ पे। देन आपका मोबाइल नंबर, कोई फ़ोन नंबर है आपका, ये आपका ऑप्शनल रहेगा, तो आपने पहले ऊपर डाल दिया तो यहाँ डालने की कुछ भी जरूरत नहीं है। देन आपकी सिटीजन कहाँ की है, इंडिया की। Then okay. Then select if you are below poverty lines. So मैं यहाँ पे नो कर रहा हूँ, अगर आप येस कर सकते हैं अगर आप पॉवर्टी लाइन के बिलो हैं तो। सो टेन रुपीज़ यहाँ पे लिखा आ गई, आपकी जो फीस है वो लगे, लगेगी RTI लगाने के लिए। देन आपने यहाँ पर जो एप्लीकेशन है वो आपने यहाँ पे टाइप करनी है, आपने कॉपी पेस्ट नहीं करना। सभी बच्चे गलती करते हैं फिर उनकी यहाँ लग ही नहीं पाती, सारा फॉर्म दोबारा फिल करना पड़ता है एंड में जा करके। तो आपने यहाँ पर टाइप करना है मेरे साथ साथ, आप देख लीजिए मैं कैसे टाइप कर रहा हूँ। और यहाँ पर आपने अपलोड करना है आपका roll number up to one M B. तो पहले हम अपलोड कर देते हैं रोल नंबर, उसके बाद हम यहाँ पे टाइप कर लेंगे, फिर हम कैप्चा डालेंगे और एंड में हम पेमेंट करेंगे। तो पहले मैं यहाँ पर रोल नंबर डाल देता हूँ, मेरा अपलोड कर देता हूँ। सो मैंने यहाँ पे अपलोड कर दिया मेरा रोल नंबर और यहाँ पे मैं टाइप कर रहा हूँ। सो डियर सर, आप देख लीजिए कैसे टाइप करना है। आपके लिए चाहे थोड़ी वीडियो लेंथी हो जाएगी बट आपके लिए हेल्पफुल रहेगी कि आपने इसमें टाइप करना कैसे है। तो कोई भी मिस्टेक होने से आपकी रुक जाएगी और जिससे आपकी जो टाइमली है आपको जो आपकी कॉपीज है वो मिल जाएगी। डियर सर या madam, request you to provide certified copies of answer sheets under a Right to Information Act 2005, under Right to Information Act 2005, then enter. यहाँ आपने टाइप करना है below are my details, below are my details for reference.
तो आपने यहाँ पर लिख देना है अपना नेम, आपने नेम सेम वही लिखना है जो आपका रोल नंबर के ऊपर है। जैसे आपकी कास्ट लिखी हो तो आपने कास्ट लिखनी है, अदरवाइज आपने सिंपल आपका नेम है वो लिख देना है। देन आपका एग्जामिनेशन, आपने कौन सी ईयर में एग्जामिनेशन दिया है, जैसे कि मेरा नवंबर 22 एग्जाम था तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ नवंबर 22। सॉरी, यहाँ पर आपने लिखना है एग्जामिनेशन के अंदर आप कौन से लेवल पर हैं, इंटरमीडिएट, ca inter पे या ca final पे। तो मैं ca final लिख देता हूँ, मैं ca final. देन आपने लिखना है year of examination, year of examination आपने लिख देना है कौन से ईयर में आपने दिया था एग्जाम्स। यहाँ पर मैं नवंबर 22 लिख देता हूँ। देन इसमें आपने फिल करना है आपका रोल नंबर, आपका रोल नंबर क्या है वो डाल देना है इसके अंदर आपने। वन सेकेंड रुकिएगा, मैं रोल नंबर फिल कर देता हूँ इसके अंदर। सो, इसमें आपने डाल देना आपका रोल नंबर, मैं अपना रोल नंबर डाल देता हूँ इसके अंदर। देन आपने इसमें एंटर करना है रोल नंबर के बाद आपका student registration number, student registration number आपने टाइप कर देना है आपका रजिस्ट्रेशन नंबर जो भी है। देन आप इसमें टाइप करना है आपने आपका mobile number. Then after that you have to enter your email ID, your email ID.
After this you have to write scanned copy of the paper. आपकी स्कैनेड कॉपी आएगी, आपको फिजिकल कोई भी नहीं मिलेगा पीडीएफ वगैरह, तो आपको पीडीएफ आएगी, आपने उसका प्रिंट निकलवाना होगा। तो आपने लिखना है यहाँ पे स्कैनेड कॉपी पेपर, जो पेपर आपने निकलवाना है तो उसके बारे में आप लिख देना है यहाँ पर रिक्वायर्ड is as follows. तो यहाँ पर आपने लिख देना है पेपर नंबर, देन उसका स्पेस थोड़ा देंगे नेम, उसका नेम क्या है पेपर नंबर का। तो पेपर नंबर मैं लिख देता हूँ यहाँ पर कि जीरो वन हमारा होता है फाइनेंशियल रिपोर्टिंग का, फाइनेंशियल आप फाउंडेशन तो उसके अकॉर्डिंग आप भर सकते हैं, आप इंटरमीडिएट से हैं तो दोनों पेपर आपने निकलवाने हैं, उन उनका आप नाम यहाँ पे लिख दीजिएगा। तो मैं मेरे फाइनल में आठवां पेपर निकलवा रहा हूँ तो मैं आठों का नाम यहाँ पे लिख रहा हूँ, financial reporting. And paper number two होता है हमारा strategic financial management. And paper number three होता है हमारा, एक सेकंड साथ में देख लेता हूँ पेपर नंबर थ्री कहीं गलत ना फिल कर दूँ मैं, तो आप भी देख लेना है उस अकॉर्डिंग आपका जो पेपर नंबर है आपने उस अकॉर्डिंग ही फिल करना है इसके अंदर। तो पेपर का नाम है एग्जैक्ट आपने वो लिखना है, पेपर नंबर जो है फर्स्ट सेकंड थर्ड उसके अकॉर्डिंग ही आपने इसमें लिखना है, इस चीज़ का आप जरूर ध्यान रखिएगा। सो पेपर नंबर थ्री होता है हमारा advance auditing and professional ethics, advance sorry यहाँ स्पेस देना है, advance auditing and professional ethics. Then paper number four, corporate and economic laws, corporate and economic laws. Paper number five होता है हमारा strategic cost management and performance evaluation, and performance evaluation. Paper number six मैंने इलेक्टिव पेपर लिखा था economic law, six D eco law. Paper number seven होता है हमारा direct tax and international taxation, direct tax laws and international taxation. दोस्तों ये तो वे है कि आपने RTI के थ्रू अपनी कॉपीज मंगवानी है। मैं आपको एक वीडियो बना दूंगा, आपको मैं बताऊंगा उसके अंदर कि क्या डिफरेंस है अगर हम आईसीआई के रूट से मंगवाते हैं पैसे भरकर पाँच सौ रुपये पर कॉपी, और इसमें तो क्या डिफरेंस रहता है, क्या उसकी एप्लीकेबिलिटी है, क्या उसके इम्पैक्ट्स हैं, एक कंप्लीट डिटेल में आपको वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा, तो वो भी काफ़ी आपके लिए हेल्पफुल रहेगी दोस्तों। जल्दी आपको देखने के लिए मिल जाएगी। तो पेपर नंबर हम एट डाल देते हैं यहाँ पर इनडायरेक्ट टैक्स लॉज के नाम से, इनडायरेक्ट टैक्स लॉज। ओके, तो पेपर नंबर सारे में फिल कर दिए। आप दोबारा इसको रिव्यू कर लीजिए, कुछ गलती ना कर दी हो। सो आपकी एप्लीकेशन आप देख लीजिए। तो आपने ऐसे टाइप कर देना है साफ साफ, सो जिससे आपको जल्दी आपकी कॉपीज आ जाए। रोल नंबर आपने यहाँ पे अपलोड कर देना है। देन आपने दोबारा गो थ्रू कर लेना है कि आपने कोई डिटेल वगैरह गलत तो फिल नहीं कर दी है। सो अगर उसको आप रेक्टिफाई कर सकते हैं अभी तो। देन हमारा सब कुछ फिल हो चुका है, मैंने यहाँ पे सब कुछ डाल दिया है। एंड अब मैंने यहाँ पे कैप्चा डाल रहा हूँ यहाँ पर मैं इसके अंदर ये वाला, सो zero five eight two three seven. Then आपने करना है मेक पेमेंट पे क्लिक। सो जैसे कि आप देख सकते हैं मेरा नाम लिखा आ गया है और RTI की टेन रुपीज़ की पेमेंट दिखा रहा है। RuPay, UPI, debit card, credit card payment कर सकते हैं। तो हम इंटरनेट बैंकिंग कर सकते हैं, आप कुछ भी यूज कर सकते हैं, इंटरनेट बैंकिंग हो गया, डेबिट कार्ड हो, क्रेडिट कार्ड हो गया, रुपे कार्ड हो गया या यूपीआई हो गया, तो इन सब का वैसे आप पेमेंट कर सकते हैं। तो पेमेंट गेटवे पे हमको रिडायरेक्ट कर देगा ये ये। तो हम यहाँ पे पे क्लिक कर रहे हैं। सो हम जो पेमेंट कर रहे हैं वो करेंगे हम डेबिट कार्ड से। सो डेबिट कार्ड से हम पेमेंट कर रहे हैं, एस बी आई का कार्ड ही हमारे पास। सो कंफर्म। सो यहाँ पर आपने कार्ड नंबर डाल देना है अपना।
देन आपने बाकी डिटेल इसकी फिल कर देनी है। तो आप कैप्चा भी डाल देंगे उसके बाद। देन आपने करना है इसमें पे। सो उसके बाद आपके जो नंबर पे ओटीपी आ जाएगा वो आपने फिल कर देना है इसके अंदर। तो दोस्तों हमारी पेमेंट हो चुकी है। उसके बाद आपने यहाँ क्लिक here करना है, RTI पेमेंट साइट चला जाएगा उसके बाद ये, और आपको दिखा देगा कि आपका स्टेटस क्या है और आप कहाँ पर हैं अभी तक। तो सारी डिटेल आपको मिलती रहेगी, आपकी कॉपीज कहाँ तक पहुँची है, आपका आ, कितने वे में है, कितना टाइम लगेगा, तो सबको डिटेल आपको मिल जाएगी इसके अंदर। और 10 से 15 दिन, दिन के अंदर आपकी कॉपी आपके घर तक पहुँच जाएगी। देखो मेरा सक्सेसफुल हो चुका है और यहाँ मुझे शो हो रहा है कि ये मेरा रजिस्ट्रेशन नंबर है कंप्लेन का, तो मेरा name, date of filing, rupees ten rupees लगे हैं, मैंने पेमेंट करी है और उसको हम सेव कर लेते हैं। तो आप सेव कर रख लीजिएगा, ये आपके एक प्रूफ रह जाएगा कि आपने जो RTI के लिए आपने अप्लाई कर दिया है। सो ये मेरी कंप्लीट डिटेल आ चुकी है। सो दैट्स ऑल फॉर दोस्तों। बाकी आपके मेल पर भी आ जाएगा कि आपने अप्लाई कर दिया है और फर्दर अपडेट जैसे भी होगा कि आप कहाँ तक पहुँचा है, कैसे हुआ है, तो सब कुछ आपको आपके मेल पर मिल जाएगा और जल्द ही आपके 10 से 15 दिन के अंदर आपकी कॉपीज आ जाएगी। आई होप ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा और आपको समझ में आ गया। बस आपने वहाँ पर टाइप करना है, आपने कॉपी पेस्ट नहीं करना। अगर आप कॉपी पेस्ट करोगे जब एंड में जब पेमेंट का ऑप्शन आता है ना, तो सब कुछ कैंसिल हो जाएगा, आपको सब कुछ दोबारा फिल करना पड़ेगा और आपका टाइम वेस्ट होता रहेगा बार बार, और आपको समझ में नहीं आएगा करना क्या है। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा, गलती मैंने पहले करी थी। तो गुड बाय दोस्तों, that's all for this video, thanks for watching this video.